बाबा केदार के भक्तों के लिए खुशखबरी है। जी हां, केदारनाथ मंदिर में दर्शन के लिए जाने वाले श्रद्धालुओं को वहां ATM की सुविधा भी मिलेगी। भक्तों को केदारनाथ धाम में कैश की दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। केदारनाथ में पहली बार भक्तों को ATM सुविधा का लाभ मिलना शुरू हो गया है। खास बात यह है कि श्रद्धालु सभी मौसम में चौबीसों घंटे इस ATM की सुविधा उठा सकते हैं। दरअसल एचडीएफसी बैंक ने केदारनाथ मंदिर पर ATM खोला है। समुद्र तल से 11,755 फीट की ऊंचाई पर किसी भी बैंक का ये पहला ATM है। एचडीएफसी बैंक लिमिटेड की ओर से जारी बयान के अनुसार ये देश का सबसे ऊंचाई पर स्थित बैंक है। मंदिर के 24 किलोमीटर की परिधि में ये इकलौता ATM है। बैंक का कहना है कि इससे रोजाना पैंतीस हजार से ज्यादा श्रद्धालुओं को फायदा होगा। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री trivendra singh rawat ने इस ATM का उद्घाटन किया। इस मौके पर एचडीएफसी बैंक के एमडी आदित्य पुरी भी मौजूद थे।
मुझे बहुत खुशी हो रही है बताते हुए कि हम लोगों ने यहाँ पे केदारनाथ में अपना एचडीएफसी बैंक का ATM लगवाया है। यहाँ के जो लोकल स्थानीय लोग हैं वो बहुत एक्साइटेड हैं, बहुत खुश हैं, क्योंकि यहाँ पर मीलों दूर तक ATM की कोई फैसिलिटी नहीं है। तो ये ATM लगने से लोगों में बहुत उत्साह है और लोग बहुत एक्साइटेड हैं इस चीज़ को देख के कि हाँ यहाँ पे ATM लग गया है। कैश की बहुत दिक्कत थी यहाँ पे, जो मैं उम्मीद करता हूँ कि आगे से नहीं रहेगी। तो मुझे बहुत खुशी है कि हम लोग ये सब कुछ कर पाए। बहुत बहुत धन्यवाद।
ATM सुविधा की अगर बात की जाए तो केदारनाथ धाम से 21 किलोमीटर पहले सोनप्रयाग में एसबीआई का एकमात्र ATM है, जिसके बाद गौरीकुंड में भी आज तक ATM नहीं खुल पाया है। इस कारण केदारनाथ धाम में हर साल आने वाले तीर्थयात्रियों को अब तक कैश की किल्लत से जूझना पड़ता था। यात्रा के दौरान केदारनाथ पहुंचते ही यात्रियों को कैश की कमी खलने लगती थी, लेकिन अब तीर्थयात्री खुलकर केदारनाथ में खर्च कर पाएंगे। वहीं डीएम का कहना है कि ATM खुलने के बाद तीर्थयात्रियों को कैश की किल्लत से काफी राहत मिलेगी।
कि 2013 की आपदा के पश्चात पहली बार केदारनाथ में एचडीएफसी बैंक द्वारा एक ATM स्थापित किया जा रहा है। जनरली यात्रियों को वहाँ पर कैश की समस्या होती थी और अन्य कोई बैंक या ATM ना होने की वजह से कभी-कभी काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता था। इस ATM के खुलने के बाद निश्चित रूप से यात्रियों को सुविधा मिलेगी और जो अचानक कैश की व्यवस्था उन्हें करनी पड़ती है उसके लिए ATM काफ़ी कारगर साबित होगा।
केदारखंड में समुद्र तल से 3553 मीटर ऊंचाई पर बाबा केदार के धाम केदारनाथ में पहला ATM खुलना भक्तों के लिए किसी सौगात से कम नहीं है। भक्तों के लिए ही नहीं बल्कि केदारनाथ में रहने वाले स्थानीय व्यापारियों, पुजारियों और पुरोहित समाज के लिए भी ये ATM एक बड़ी सौगात है। बाबा केदार में लाखों श्रद्धालु हर साल आते हैं। ऐसे में धाम में सुविधाओं को भी विकसित किया जाना चाहिए। उसी दिशा में ATM खोलना भी एक कदम है, जिसका फायदा अब देश विदेश के श्रद्धालुओं को मिलेगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए Rudrprayag से भूपेंद्र भंडारी की रिपोर्ट।